Hello friends, welcome to study news. Planet series में आज मैं आपको Jupiter planet के बारे में बताऊंगी। इसे हिंदी में बृहस्पति ग्रह कहते हैं। Jupiter पे कौन-कौन से मिशन भेजे गए हैं, इसके कितने उपग्रह हैं और ये किस तरह का प्लेनेट है, ये सब जानेंगे इस वीडियो में। So let us start. Jupiter हमारे सौरमंडल का पांचवा प्लेनेट है और हमारे सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह भी है। ये एक गैसीय प्लेनेट है जिसका द्रव्यमान सूर्य के हजारवें भाग के बराबर और हमारे सौरमंडल में मौजूद दूसरे सात ग्रहों के कुल द्रव्यमान का ढाई गुना है। Jupiter चंद्रमा और शुक्र के बाद तीसरा चमकीला ग्रह है। Jupiter, Saturn, Uranus और Neptune ये चारों प्लैनेट्स हमारे सौरमंडल के गैसीय प्लेनेट हैं। इन्हें outer planet भी कहते हैं। Jupiter के इंटरनल स्ट्रक्चर को देखें तो Jupiter के कोर में हैवी मेटल्स, रॉक और हाइड्रोजन गैस होती है। मिडिल एरिया में hydrogen, helium, methane, ammonia gas होती है और Jupiter का ऊपरी भाग क्लाउडी होता है और ये क्लाउड भी हाइड्रोजन, हीलियम, मीथेन से ही बना होता है। Jupiter अपने अक्ष पर सौरमंडल का सर्वाधिक तेज गति से घूर्णन करने वाला ग्रह है। Jupiter 9 घंटे 55 मिनट में अपने अक्ष पर एक चक्कर पूरा कर लेता है। Jupiter का रोटेशन टाइम लगभग 11 वर्ष है और इसका सरफेस ग्रेविटी पृथ्वी से अधिक है। Jupiter का इमिग्रेशन वेलोसिटी सौरमंडल में सबसे अधिक 59.2 किलोमीटर बाई सेकेंड है। Jupiter का एवरेज डेंसिटी 1.33 ग्राम बाई cubic centimeter है। Jupiter का diameter 1,42,800 kilometre है। इसका एवरेज सरफेस टेम्परेचर माइनस एक सौ तेईस डिग्री centigrade है। Jupiter के सूर्य से एवरेज डिस्टेंस 77.8 मिलियन किलोमीटर है। Jupiter के बड़े आकार के कारण इसे नियर स्टार या तारा सदृश ग्रह कहा जाता है और इसे मास्टर ऑफ गॉड्स की भी उपमा दी गई है। Jupiter पर एक विशाल आकृति का रेड स्पॉट है। ये लाल धब्बा एक काफ़ी बड़ा चक्रवाती तूफान है जिसका आकार पृथ्वी से भी बड़ा है। इस साइक्लोन के बारे में 1665 में साइंटिस्टों को पता चला था। मैथमेटिकल मॉडल से ये भी पता चलता है कि ये तूफान हमारे सौरमंडल का सबसे लंबे समय तक चलने वाला चक्रवाती तूफान है।
इसका अंत कभी भी नहीं होता और न ही ये कभी रुकता है। इस गैसीय ग्रह के अशांत वातावरण में ऐसे तूफान आना आम बात है। Jupiter पर सफ़ेद और भूरे रंग के अनेकों छोटे धब्बे हैं। सफ़ेद धब्बे ऊपरी वातावरण में शांत बादलों से मिलकर बने हैं और भूरे धब्बे गर्म होते हैं। ये Jupiter के बादलों के अंदर बनते हैं। Jupiter के चारों तरफ हल्के रिंग्स होते हैं। इन्हें तीन भागों में डिवाइड किया गया है। Jupiter का इनर रिंग काफ़ी चमकदार होता है और Jupiter के मेन रिंग एड्रास्टिया और मीट्स हैं। Jupiter के और रिंग के नाम थीबी और एमल्थिया है। Jupiter के 79 नेचुरल सैटेलाइट्स हैं। इनमें से 10 किलोमीटर से कम diameter वाले 50 सैटेलाइट्स हैं और इन सभी को 1975 के बाद खोजा गया था। Jupiter के चार सबसे बड़े सैटेलाइट्स आयो, यूरोपा, गैनीमीड और कैलिस्टो हैं। इन्हें गैलीलियन सैटेलाइट्स के नाम से जाना जाता है। इन सैटेलाइट्स में गैनीमीड सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह है। Jupiter के और सैटेलाइट्स के नाम लू, पार्सिफाई, हिमालय, मेटिस है। Jupiter का लू सैटेलाइट्स ज्वालामुखी, उबलते लावे और जहरीली सल्फर गैस से भरा हुआ है। कैलिस्टो सैटेलाइट बर्फीले चट्टानों से ढका हुआ है और गैनीमीड और यूरोपा पर भी बर्फ है जिसके नीचे पानी का समुद्र है। कई शोध से पता चला है कि यूरोपा पर तरल जल है और इस पे हाइड्रोपरऑक्साइड भी हो सकता है, जिससे इस सैटेलाइट पर ह्यूमन लाइफ होने की पॉसिबिलिटी हो सकती है। चार सौ निन्यानवे ईस्वी में भारतीय गणितज्ञ खगोल शास्त्री आर्यभट्ट जी ने बृहस्पति की ऑर्बिटल टाइम का अनुमान लगाने के लिए भूकेंद्रीय मॉडल का प्रयोग किया था। आर्यभट्ट जी ने Jupiter का ऑर्बिटल टाइम 11.86 ईयर के रूप में लगाया था और सन 1610 में गैलीलियो ने एक दूरदर्शी का प्रयोग कर बृहस्पति के चार बड़े सैटेलाइट्स आयो, यूरोपा, गैनीमीड और कैलिस्टो का खोज किया था। इसलिए इन सैटेलाइट्स को गैलीलियन सैटेलाइट्स के रूप में जाना जाता है। Jupiter पर मिशंस की बात करें तो जूनो अमेरिकी अंतरिक्ष अनुसंधान परिषद नासा द्वारा हमारे सौरमंडल के पांचवें ग्रह Jupiter पर अध्ययन करने के लिए पृथ्वी से 5 अगस्त 2011 को छोड़ा गया था।
लगभग पाँच वर्षों की लंबी यात्रा के बाद 5 जुलाई 2016 को यह Jupiter तक पहुंचने में सफल रहा। इस मिशन से Jupiter के वातावरण में ऑक्सीजन और हाइड्रोजन की मात्राओं का अध्ययन किया गया और पानी की मात्रा का भी अंदाज़ा लगाया गया। 2018 में यह Jupiter का सैंतीस परिक्रमाएं पूरी होने पर यह यान बृहस्पति के वायुमंडल में नष्ट हो गया। तो ये थी पूरी जानकारी Jupiter planet के बारे में। मैं आपके लिए प्लैनेट सीरीज में और भी वीडियो लाऊंगी। So have a nice.